Hello World, My Name is Vasim and I am a Full Stack Web Developer. आज की वीडियो नवो completely roadmap वीडियो है for machine learning. इसमें हम बात करेंगे machine learning क्या है, किस तरीके से आप हो रहां machine learning सीख सकते हैं, online कौन-कौन से resources available है machine learning सीखने के लिए, कौन सी ऐसी companies है इंडिया में जो की machine learning engineers को hire करती है, और इंडिया में job market and salary packages वगेरा क्या हो सकते हैं, ओकी, so without wasting more time, let's get started. तो सबसे पहले बात करते हैं, what is machine learning? In technical words, machine learning का मतलब ये कि कुछ ऐसी algorithm design करना, जो कि large amount of data को process करें, ठीके, अब यहाँ पर होगा क्या कि user के actions के according, आगे के output generate किये जाएंगे, ठीके, अगर मैं इसको एक example से explain करूँ, तो for example, अभी आप YouTube पे ये मेरी वीडियो देख रहें, ठीके, तो YouTube आपको auto recommend कर रहा है मेरे channel के कोई और वीडियो, या फिर machine learning से ही related कोई और वीडियो, यह एक example हो सकता है, second example इसके होते है, chatbot, अगर आपने किसी website, chatbox पे message किया है, तो आपको auto reply मिलता है, as per your message, जो आपने लिखा है, उसके according, जो उनके database में number of messages होते हैं, उसके according आपको auto reply मिल जाता है, या फिर आपने gmail तो यूज किया होगा, gmail में भी कुछ mails ऐसे होते हैं, जो कि आपके spam में आते हैं, अब यह spam में कैसे आते हैं, because वहाँ पर पीछे machine learning algorithms होती है, जो कि वो mails के content को पढ़ती है, ठीक है, अगर उनको लगता है कि इस mail के अंदर कुछ ऐसा content है, जो कि user के लिए harmful हो सकता है, कुछ ऐसे links हैं, जो कि user के लिए सही नहीं है, तो वो automatically spam में चले जाते हैं, तो इस तरीके के जो भी work होता है, वो user के according होता है, मतलब मैं कोई video देख रहा हूं, तो मुझे उसी से related दूसरे video मिल रहा है, कुछ message type कर रहा हूं, तो उसी से related कुछ answer मिल रहा है, या फिर कुछ ऐसे messages आ रहे हैं, जो कि मुझे machine को लग रहा है कि सही नहीं है user के लिए, तो वो automatic spam में जा रहे हैं, अब इसमें कुछ mathematics के topics हैं, तो कुछ programming languages भी है, अगर mathematics की में बात करूँ तो linear algebra हो गया, statistics हो गई, और programming language की में बात करूँ तो python हो गई, ठीक है, अब ज़रूरी नहीं कि आपको इनमें PhD करनी है नहीं, basic knowledge है तो भी बहुत है आपके लिए, अगर आपके इन सभी prerequisities के basics clear हैं, तो well and good आप directly machine learning के जो भी core concepts हैं, उन पर jump कर सकते हैं, otherwise मेरे दोस्त पहले आप prerequisities सीखिए, कुछ time invest कीजे वहाँ पर, then you can try two core concepts of machine learning, इसी के साथ-साथ machine learning के तीन major types होते हैं, वो भी आपको पढ़ने पढ़ेंगे, इसमें number one पर आता है, supervised learning, इस concept में generally क्या होता है, कुछ इस type के algorithms लिखे जाती हैं, जो कि user के input के according next time खुद action perform कर पाए, on that kind of task, for example, मुझे लगता है कि यह particular mail spam में जाना चाहिए, ठीके मैं मुझे सही नहीं लग रहा, ठीके वो mail, तो मैं उसको flag कर दूँगा, या फिर कह सकते हैं कि उसको label कर दूँगा as spam, तो next time machine क्या करेगी, automatically detect कर लेगी, अगर उसी type का mail दुबारा आता है, तो दुबारा क्या होगा, अगर वो mail आया, उसी type का same content से, या फिर कुछ भी content हो सकता है, अगर similar लगा, तो वो automatically spam में चला जाएगा, second is unsupervised learning, इस concept में देखो क्या होता है, कि variety of data available होता है, algorithm के पास, वो algo उस data को read करती है, process करती है, और खुद से कुछ insights प्रोवाइड करती है, इसका एक example हो सकता है YouTube studio, अब YouTube studio में क्या होता है, YouTube studio जो भी creator होता है, ठीक है, उनके subscribers होता है, तो वहाँ पर हमें यह बताया जाता है कि आपके जो subscribers है, वो day time में किस time पर सबसे जादे एक्टिव हैं, हो सकता है, आज किसी process का output जो आ रहा है वो कल न आ है, basically यह जो algo है वो खुद को environment में डाल लेती है, इसको एक example से समझा दो, for example, आपने को input A दिया, इसका output आपको B मिल रहा है, आपको जाके simply search करना है, machine learning crash course by Google, तो आपको number one result मिल जाएगा, आपको उस website पर जाना है, यहाँ पर आपको completely crash course मिलेगा, machine learning पर ठीक है, second number platform है, madewithml, madewithml.com, यह भी completely machine learning का ही है, और third number platform है, Kaggle, Kaggle.com, I guess domain मैं सही बता रहूं, otherwise मैं आप description भी check कर सकते हैं, मैं तिनों के link add कर दूँगा, description में, Kaggle एक ऐसा platform है, जो कि machine learning पर आपको projects भी provide कर सकता है, वहाँ पर आप देखके, kind of project खुद से भी बना सकते हैं, idea वगर लेके, और competitions भी वहाँ पर होते हैं, तो आप कह सकते हैं, कि अगर आपने सीख लिया है, तो आप अपने skills को और improve कर सकते हैं, Now let's talk about the job market and salaries, specially in India for the machine learning engineers, तो देखो जितने भी बड़े tech science हैं, for example Google, Microsoft, Oracle, Facebook, Flipkart, Amazon, service based में अगर बात करें, तो TCS, Vipro, Accenture, इन सभी में, इन सभी companies में data, जो machine learning engineers होता है, fresher हो, या फिर intermediate हो, या फिर experienced persons हो, यहां पर hiring चलती ही रहती है, machine learning engineers के लिए, और अगर salaries अगरा कि मैं बात करूं, तो fix तो नहीं है, जैसा मैं हमेशा से बताता हूं, but I believe कि 6-7 lakh minimum starting range होती है, मतलब एक साल का, इतना package तो आपको अराम से मिल सकता है, 6-7-8 lakh तो ठीक है, अब अगर बात करें कि यार मेरे जो बाजू में company है, मेरे शहर में जो company है, क्या वहाँ पर मुझे machine learning engineer की post मिल सकती है, तो my friend, I guess थोड़ा मुश्कुल होगा, because machine learning engineers की जो vacancies होती है, वो most of the cases में बढ़े tax science में होती है, जो MNCs होती है, जो आपके शहर में या फिर आपके बाजू में जो छोटी मोटी company है, वहाँ पर machine learning का काम इतना होता नहीं है, okay, so that's it for this video, अब अगर वीडियो में मेरे साथ अभी तक बने वे हो, तो make sure video को like जरू कर देना, चैनल को कर सब्सक्राइब नहीं किया मेरे दोस्त, तो सोच कहरो यार, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो, अगर लगता ही कि वीडियो किसी भाई बंदू के काम के हो सकती है, किसी फ्रेंड के काम के हो सकती है, तो उसको यार, शेर भी कर दो, उसको सब्सक्राइब करने का भी बोली दो, ठीक है, तो चलो फिर, अच्छा हाँ, जाते जाते, Instagram और LinkedIn दोनों पर follow जरू कर लेना, किसी रिप्लाई भी करी दूँँ, ठीक है, तो चलो फिर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तिल देन, बाबाई